तरबूज खा के अब छिलकों को फेंकना बिल्कुल भी नहीं है। इनसे आप बनाएंगे बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ और लाखों रुपए का कारोबार भी कर सकते हैं घर बैठे। जी बिल्कुल, ये देखें बहुत ही ज़बरदस्त बच्चों की मनपसंद आप लोग बना सकते हैं। चलो जी वीडियो स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, welcome back. कैसे हैं आप सब? I hope ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे, खुशबाश होंगे। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इतनी ज़बरदस्त वीडियो आपके लिए हम लोग बना रहे हैं। छिलकों को आप लोगों ने फेंकना बिल्कुल भी नहीं। जब भी हम लोग तरबूज खा लेते हैं, watermelon खा लेते हैं, बच्चों की बहुत ही पसंदीदा चीज़ है। गर्मियों में डेली हम लोगों के घर में आ रहा होता है तो हम लोग छिलकों को वेस्ट कर देते हैं। छिलकों को वेस्ट अब बिल्कुल भी नहीं करना। इससे हम लोग बनाएंगे बहुत ही ज़बरदस्त बच्चों की पसंद के। आप लोग चाहें तो कारोबार भी कर सकते हैं, हज़ारों लाखों रुपए कमा सकते हैं। सबसे पहले इसका जो रेड वाला पार्ट है ऊपर से वो हम लोग उतार देंगे आराम से, और धीरे धीरे से उतारना है, ऐसा नहीं कि नीचे से आप बिल्कुल ही वो उतार दें। ऊपर से जो रेड वाला पोर्शन है वो हम लोग उतार देंगे। ashrafiyan बनेंगी इतनी मज़ेदार। ashrafiyan बाज़ार से कितनी महंगी मिल रही होती हैं। सो अब महंगाई का तोड़ है जी, जो चीज़ हम लोग वेस्ट कर देते हैं उससे हम लोग बनाएंगे ashrafiyan। बहुत ही पसंद की बच्चों की होती हैं। मीठे चावल बनाएं, गुलत्ते बनाएं, मीठे में डलते हैं। सो ऊपर का पार्ट हम लोगों ने उतार देना है, जो रेड रेड है ध्यान से उतारना है। साथ ही हम लोग इसका जो है वो छोटा पोर्शन करके जो ग्रीन वाला पार्ट है वो उतार देंगे। छोटा पोर्शन इसलिए हम लोग कर रहे हैं कि क्योंकि आराम से जो है वो ग्रीन वाला पार्ट उतर जाए। और पीला यूज़ नहीं करना है इसमें, ये आप लोग थोड़ा ध्यान रखिएगा। इसमें अगर हम लोग जो आलू छीलने वाली छिलनी होती है अगर उसे उतारते हैं तो बहुत ही पतला छिलका उतरता है। सो उससे हम लोगों ने बिल्कुल भी नहीं उतारना है। हमने क्या करना है, छुरी की मदद से आराम से जो है वो छिलका उतार देना है। अब देखें इस तरीके से इतना मोटा छिलका उतरना चाहिए, बिल्कुल बारीक ग्रीन हिस्सा नहीं लेना, ठीक है। अब इसके भी हम लोगों ने जो है वो वो दो टुकड़े करने हैं। अगर आप लोगों ने बड़ी ashrafiyan बनानी है तो उस हिसाब से आप लोग इसका कर सकते हैं। हाँ, अगर देग बनानी है, जो भाई देगे बनाते हैं वो ashrafiyan खुद घर पे बनाएं तो कितनी ज़बरदस्त बात होगी। अब ये देखें, अब ये क्या करना है, इनको छोटे-छोटे टुकड़ों में इस तरीके से कट कर लेना है। देख रहे हैं रेड पार्ट बिल्कुल भी नहीं है, आगे से ना ही इसका रेड पार्ट नज़र आ रहा है, ना इसका पीछे से जो है वो ग्रीन पार्ट नज़र। जो हमें जो बीच वाला चीज़ है ना, बीच वाला वो हम लोगों को चाहिए, ठीक है। इस तरीके से जितनी जितनी ashrafiyan जितने बड़े साइज़ छोटे साइज़ की चाहिए होंगी तो वो उस तरीके से हम लोग इसके जो है वो टुकड़े कर लेंगे। बहुत ही आसान है, बच्चे भी बहुत शौक़ से खाते हैं। मुझे नहीं पता था, मैंने भी देखा और मैंने भी जब बनाया तो मुझे यकीन आया कि हाँ वाकई ही इतनी अच्छी ज़बरदस्त ashrafiyan हम लोग घर में बना सकते हैं। सो अगर आप लोग भी है तो डेली तरबूज खाते हैं और डेली आप लोगों के घर में watermelon बच्चों के पसंद का आता है तो अब इंतज़ार किस बात का है, फेंकना आप लोगों ने छिलका बिल्कुल भी नहीं है। अब क्या करना है, इन छिलकों से हम लोग ये सारे काट लेंगे इस तरीके से जितने भी छिलके पड़े हैं। सो ये देखें इस तरीके से मैं एक बार फिर आप लोगों को बता देती हूँ कैसे करना है। इस छोटे बड़ा अगर हम लोग उतारते हैं छिलका तो उससे जो है वो छिलका सही नहीं होता था, इसलिए छोटे छोटे पार करके उतारेंगे छिलका। थोड़ी मेहनत लगती है, मेहनत लगती है तभी तो जो है वो जायका बन के हाथ में आता है ना। तो इस तरीके हमने ये देखें, आप देख सकते हैं सारे Ashrafiyan हम लोगों ने इस तरीके से कट कर लिए हैं। सारी Ashrafiyan का कट करके अब ये देखिए कितनी बढ़िया सी कट हो गई हैं। आप लोगों में नहीं, आप इस तरीके से बढ़िया सी कट कर लेनी है, बड़ी चाहे बड़ी कट कर लें, छोटी चाहे छोटी कट कर लें। तो इस तरीके से कट हो गई। अब क्या करना है, देचकी में हम लोगों ने लेना है पानी, जिसमें ये हम लोग बॉयल कर लेंगे अच्छे से। पानी थोड़ा सा गर्म होगा तो ये हम लोग इसमें डाल देंगे अच्छे से, वॉश वगैरह हुई हुई होंगी तो करके इसमें डाल दे और बॉयल होने के लिए इसमें रख देंगे। ठीक है, अच्छे से ये ध्यान रहे कि नीचे जो रेड पार्ट है वो भी ना हो, जो ऊपर वाला ग्रीन वाला पार्ट है वो भी ना हो। तो इसे हम लोग जो है ना वो चम्मच भी घुमाते रहेंगे साथ साथ और इसे बॉयल होने के लिए रख देंगे। तब तक आप मुझे ये बताएं आप लोग किस शहर से मेरी वीडियो देख रहे हैं, ताकि नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों का नाम जो है वो अच्छे कमेंट में ज़रूर मैं आप लोगों का नाम लूँगी, कौन देख रहा है, किस सिटी से देख रहा है, आप लोग मुझे ज़रूर मेंशन कीजिएगा। और ये आप वीडियो जब देख रहे हैं ना, ज़रूर एक बार मेरे कहने पे बनाइएगा तो आप लोग भी हैरान रह जाएंगे ये कितनी ज़बरदस्त Ashrafiyan आप लोग घर में बना के रेडी कर सकते हैं। ये हम लोगों की Ashrafiyan बॉयल हो गई हैं, इसे हम लोग कर लेंगे स्टेन, इस तरीके से छान लेंगे छन्नी की मदद से। ये देख रहे हैं बिल्कुल सॉफ्ट हो गई हैं और इसे हम लोगों ने इसी तरीके से छान लिया है। ठीक है, ये देखें, देख रहे हैं ना, आराम से छन गई हैं। अब ये हो गई हैं जब बिल्कुल ठंडी, गरम गरम हम लोगों ने नहीं रखनी। अगर आप लोग ठंडा पानी इसमें ऊपर उसी वक्त अगर आप लोगों ने बनानी है तो ठंडा पानी डाल के ठंडी कर लें। फिर अभी हम लोगों ने बना लेनी है जी चाशनी। चाशनी कैसे बनानी है, सबसे पहले डाल देना है पानी, थोड़ा सा ही पानी डालेंगे और उसमें जो है वो चीनी डाल देंगे। चीनी डाल के इसे अब हम पकने देंगे। ये हम लोगों की बन रही है चाशनी। बहुत ही आसान Recipe है। डेली अगर आप लोग बनाना भी चाहें तो बना सकते हैं, बच्चों को बना के दे सकते हैं। बना के फ्रिज में, फ्रीज़र में रखना चाहें तब भी आप लोग स्टोर कर सकते हैं। इस तरीके से देख रहे हैं आप लोग। और ये ये हम लोगों की चाशनी बन रही है। सिर्फ इसमें हम लोगों ने डाला है पानी और डाली है चीनी। ठीक है, फिर उसके बाद जो बॉयल किया हुआ है हम लोगों के watermelon के छिलके थे बॉयल किए हुए, वो हमने इसमें डाल दिए। ठीक है, डालने के लिए डाल के और थोड़ा सा इसमें जो है ना वो मैं पकने दूँगी, क्योंकि मैंने जो है वो थोड़ा सा सख्त रखा था। ठीक है, अब इसे थोड़ा सा हम लोग पकने देंगे ताकि मिठास जो है ना वो इनके अंदर तक चली जाए, क्योंकि फीकी फीकी नहीं रहें, जो फीकी फीकी होंगी तो बच्चों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आएंगी। बच्चे तो थोड़ा मीठा ही पसंद करते हैं, हाँ बच्चे बड़े भी होते हैं तो वो भी बड़ा मीठा पसंद करते हैं। तो इसे हम लोग इसे पकने देंगे।
इस तरीके से ये पक्के जब रेडी हो गई, देख रहे हैं आप लोग, बिल्कुल पक्के ये रेडी हो गई हैं। ये बहुत ज़बरदस्त बनी है और इससे अब हम लोग क्या करेंगे, ये देख रहे हैं आप लोग, ये बिल्कुल ये पानी बिल्कुल भी नहीं है इनमें और पक के बिल्कुल सो वो पानी इनका सूख गया है। ये इतनी ज़बरदस्त तरीके से अब इनको हम लोग अलग अलग तीन प्यालियों में डाल देंगे। जितने रंगों में आप लोग इसे डालना चाहें आप लोग डाल सकते हैं। मेरे पास इस वक्त तीन कलर अवेलेबल थे तो, तो मैंने तीन प्यालियों में इसे डाला है। तीन प्यालियों में डाल के अलग अलग हम लोग इसे कलर में रंग देंगे। जिस रंग में अगर आप लोग रंगना चाहें, चार हो पाँच हो जितने भी हों, तो मैंने तीन में डाला है ना, तीन प्यालियों में डाल के अगर इसमें रंग डाल देंगे। तो इसमें मैंने, मेरे पास एक ग्रीन कलर था, एक ऑरेंज कलर था और एक जो है वो रेड कलर था, एक येलो था शायद। ये थोड़ा सा ज़्यादा कलर नहीं डालेंगे, थोड़ा सा ही डालेंगे। और ये है जी रेड कलर, थोड़ा सा ही डालने से जो है इनके इतने ज़बरदस्त रंग आ जाते हैं। आप लोग हैरान रह जाएंगे कि जब आप लोग खा के देखेंगे आपको यकीन ही नहीं आएगा कि ये आप लोगों ने बनाई है या आपने बाज़ार से ली हैं। बना के आप लोग फ्रिज में स्टोर कर दें, बच्चों को भी दें, शौक़ से बच्चे खाएंगे। अभी दूसरे पे हम लोगों ने जो है वो ऑरेंज कलर डाल दिया है इस तरीके से। ये दिखने में ऐसा लग रहा है जैसे वो नहीं होता जो बिरयानी का कलर है, लेकिन वो वाला नहीं, ये थोड़ा सा ऑरेंज कलर, ये आ गया ग्रीन कलर। ठीक है, थोड़ा सा ही ग्रीन कलर डालेंगे और ये थोड़ा सा ही डालने, ज़्यादा नहीं डालना, थोड़ा सा ही डालने में से ऐसा हो जाता है कि हम लोगों ने बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त तरीके से डाला। अब इसे हम लोग अच्छे से मिला देंगे। ये हम लोग जब मिलाएंगे, ये देखें है ना ज़बरदस्त, ये देखें बिल्कुल अच्छे से मिलाएं। और जब भी कोई मेहमान आए या बच्चों के बच्चे मेहमान आए या जब हम लोग कोई घर में कोई ओकेजन हो, कोई फंक्शन हो, घर में मीठा बनाना हो, तो बाज़ार से अगर ashrafiyan नहीं मिल रही हैं, अगर महंगी मिल रही हैं, तो आप लोग घर में भी झटपट ये ashrafiyan बना के रेडी कर सकते हैं। मीठे में डाल सकते हैं, कस्टर्ड में डाल सकते हैं, किसी भी मीठे में, डेज़र्ट में हम लोग काफ़ी चीज़ों में ये यूज़ कर सकते हैं। सो आप लोग भी बनाएं, बना के बच्चों को भी खिलाएं, ख़ुद भी खाएं, टेस्ट करें। और वीडियो अगर अच्छी लग रही है तो आप लोग ज़रूर मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। और जो जिन जिन के बच्चे हैं, आपके भांजे हैं, भांजियाँ हैं, भतीजे हैं, उनको भी वीडियो शेयर करें। ये घर पे मेहमान आते हैं, जो बच्चे बच्चे छोटे छोटे भांजे भांजे आते हैं, ख़ास तौर पे उनको ये मीठा जब खिलाते हैं तो बड़ा ही उनको पसंद आता है। बच्चे बोलते हैं हम लोगों को जेली चाहिए, चावल खाते हैं तो जेली चाहिए, जेली जब बस ये बनाएं और चावल बना के उनमें डाल के दे दी तो इतनी ज़बरदस्त मज़े की ये रेडी हो जाती हैं। अगर अच्छी लग रही है वीडियो तो ज़रूर लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। नेक्स्ट वीडियो में आप लोग क्या देखना चाहेंगे वो भी ज़रूर बताइएगा। इस किस्म की बहुत ज़बरदस्त जो वेस्टेज हम लोग होता है उसका वेस्टेज का हम लोग आप लोगों को अच्छे से यूज़ करना बताते हैं। इतनी ज़बरदस्त ज़बरदस्त वीडियो आप लोगों के लिए हम लोग बता बनाते हैं। अब यह सर्विंग ट्रे में मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ कि हैरान परेशान करने वाली <laughs> ज़बरदस्त डिश है ये।
और बिल्कुल यकीन ही नहीं आ रहा कि ये मैंने बनाई थी, बिल्कुल भी मुझे यकीन नहीं आ रहा था। जब मैंने बच्चों को दिखाई, बच्चों को दी, मैंने सबको खिलाई, तो इसको यकीन ही नहीं कर पा रहा था ये मैंने बनाई है या बाज़ार से हम लोग मंगा के वो हम लोग बच्चों को खिला रहे हैं। सो इससे आप लोग काफ़ी मीठे बना सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों का नाम लिया जाएगा, जो जिसको भी वीडियो अच्छी लगी हो वो अच्छा सा अपना कमेंट नीचे ज़रूर दे। Thanks for watching. दुआ में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।